नगर परिषद Hamirpur में बायोडायवर्सिटी कमेटी की बैठक का आयोजन किया गया। इस बैठक में नगर परिषद Hamirpur की अध्यक्षा सुलोचना देवी एवं कार्यकारी अधिकारी किशोरी लाल ठाकुर विशेष रूप से मौजूद रहे। इस दौरान नगर परिषद Hamirpur में शहरी विकास विभाग के मैनेजर के रूप में तैनात डॉक्टर अरुण चौबे ने कमेटी के कार्यों और योजनाओं के महत्व के बारे में विस्तार से जानकारी दी। नगर परिषद Hamirpur में बायोडायवर्सिटी कमेटी की बैठक का आयोजन किया गया। शहरी विकास विभाग के मैनेजर अरुण कुमार चौबे ने इस मौके पर कहा कि हर नगर निकाय में इस तरह की कमेटी का गठन किया गया है। उन्होंने कहा कि इस कमेटी के गठन का लक्ष्य विकास के साथ ही पर्यावरण को संरक्षित करना भी है। उन्होंने कहा कि इस बैठक के दौरान जल, जंगल, जमीन का विकास कार्यों के दौरान किस तरह से इस्तेमाल किया जाना चाहिए, इस विषय पर विस्तार से चर्चा की गई।
एक कमेटी जो है हर एक नगर पंचायतों में म्यूनिसिपल काउंसिल्स में एक बायोडाइवर्सिटी को लेकर के कमेटी बनाई गई है। इस साल के अंत में उसी की एक बैठक थी और बायोडाइवर्सिटी के लेकर के विभिन्न मुद्दों को लेकर के चर्चा की गई। सारे सदस्य उपलब्ध थे और कुल मिलाकर के आप देखें तो जो हम जल, जंगल, ज़मीन का जो इस्तेमाल का तरीका है इसमें ज़रूर विशेष रूप से बात की गई की गई कि जो डेवलपमेंट तो हम कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो है थोड़े से कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं इन बायोडाइवर्सिटीज़ के इशूज़ को। तो इसमें एक प्रोफाइलिंग तैयार होगी। आज का जो मीटिंग का मुख्य मुद्दा था वो ये था कि एक प्रोफाइलिंग तैयार होगी कि हमारे जो शहर के लगे हुए जो वार्ड हैं और जो लगे हुए इलाके हैं, वहाँ पे किस तरह के पेड़ पौधे हैं, किस तरह के जीव जंतु हैं, हमारी ट्रेडिशनल चीज़ें क्या हैं, चाहे फूड पैटर्न्स हों, चाहे जीव जंतु हों, पानी की क्या है समस्या, पे पेड़ों का क्या है, किस तरह के पेड़ हैं, किस तरह के जीव जंतु हैं, इनकी एक प्रोफाइलिंग तैयार होगी। ये आज का मुख्य मुद्दा था। इसमें आज एक ये भी बात हुई कि जो हमारे चुने हुए प्रतिनिधि हैं वो वार्ड में अपने ही इन सब विषयों को लेकर के जो लोग हैं, चाहे वो रिटायर्ड हों, चाहे वो हमारे वर्तमान कार्यरत लोग हैं, उसमें सिटीजन की भी हम भागीदारी लेने की कोशिश करेंगे ताकि ये जो प्रोफाइलिंग है। और दूसरा इसमें ये बड़ी बात यह है कि पहले जो है वो ग्रामीण इलाकों में तो ये सब चीज़ों को देखा जाता था, पर अब जो है शहरों में भी इन सब चीज़ों पे जोर है। तो पहला आज हमारा कदम है कि इसमें हम बायोडाइवर्सिटी को लेकर के एक प्रोफाइल तैयार करें और उसमें हम देखें कि कहाँ क्या गैप अप है और उसमें हम फिर आगे बढ़ें।
बता दें कि कमेटी की बैठक के दौरान ये सुनिश्चित करने पर जोर दिया गया कि विकास के साथ ही पर्यावरण संरक्षण को भी बढ़ावा दिया जा सके। ये सर्वविदित है कि देश और प्रदेश में शहरों का दायरा बढ़ता जा रहा है। ऐसे में विकास कार्यों के दौरान पर्यावरण संरक्षण और बायोडायवर्सिटी के नियमों का ध्यान रखा जाना बेहद आवश्यक है।
इसी के चलते अब नगर परिषद Hamirpur में भी बायोडायवर्सिटी कमेटी ने विकास कार्य के दौरान महत्वपूर्ण रूप से पर्यावरण संरक्षण पर बल देना शुरू कर दिया है। इसके चलते अब लगातार कमेटी लगभग हर विकास कार्य पर नजर रखते हुए नियमों की पालना सुनिश्चित कर रही है। Bureau report, city channel, Hamirpur.